प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका एक बार फिर से। और आज हम बहुत महत्वपूर्ण आर्टिकल करने वाले हैं टेन प्लस टू क्लास के लिए, यूनिट थर्ड यूनिट का magnetic effect of electric current, और वो आर्टिकल है Moving Coil Galvanometer. और हमेशा की तरह कुछ बच्चों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, मैं इस हेडिंग लिख रहा हूं और आप तब तक इस तरीके से अपने इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हम लोग करने वाले हैं कि Moving Coil Galvanometer होता क्या है, इसकी Working क्या है, Principle क्या है, Construction क्या है, इसकी Theory क्या है, और साथ में सेंसिटिविटी, और वो सेंसिटिविटी किन किन चीज़ों पर डिपेंड करती है। तो प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो में बहुत कुछ सीखने वाले हैं और बोर्ड एग्जाम्स में ये पूरा पाँच नंबर का आर्टिकल आता है और कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में भी इस पर आधारित बहुत से क्वेश्चन बनते हैं। चलिए हम शुरुआत कर रहे हैं यहाँ पर moving coil galvanometer which is used to detect and measure the electric current in a circuit, यानी कि ये किसी सर्किट में करंट को डिटेक्ट और मेजर करने के काम आता है। फिर मैं बात कर रहा हूं कि इसका Principle क्या है, यानी कि ये किस सिद्धांत पर काम करता है। तो प्यारे बच्चों, इससे जस्ट पहले वाला वीडियो जिसमें हमने आपको बताया था और एक एक्सप्रेशन फाइंड आउट किया था, torque acting on rectangular coil in uniform magnetic field, ये उसी पर आधारित है। आप क्या कहेंगे Principle में? It is based on, it is based on torque acting on rectangular coil, coil in magnetic field. बेटे ये है, और पूरी डिटेल जो है इसकी पूरे एक्सप्रेशन देखें तो नेक्स्ट पिछले वीडियो में जो है, मतलब इसकी बनावट कैसी होती है, इसमें होता क्या क्या है, किस तरीके से, तो आप थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा और हो सके तो मेरे साथ साथ इसको, इसकी Construction को, इसके डायग्राम को आप अपनी नोटबुक में भी बनाते चलें, आपको समझ में आ जाएगा। ये देखिए क्या क्या होता है वो मैं आपके सामने बना रहा हूं। इसमें एक रेक्टेंगुलर कॉइल होती है जिसमें बहुत से इंसुलेटेड कॉपर वायर टर्न्स होती हैं, ए बी सी डी, ये देखिए, और ये आयरन कोर है जिसके चारों तरफ ये टर्न्स लिपटी हुई हैं। Number of turns insulated copper wire turns की, जैसे मैं थोड़ी देर बाद बताऊंगा कि ये क्या क्या हैं। ये देखिए, एक मिरर स्ट्रिप होती है, ये सस्पेंशन फाइबर है और ये टोर्सन हेड है यहाँ पर, जिस पर ये हमारा सस्पेंशन फाइबर जो है जुड़ा हुआ है। ये टर्मिनल टी वन मान लेते हैं जिसमें से हम इलेक्ट्रिक करंट को पास करने वाले हैं। ये हमारा मिरर है, आप देख सकते हैं मिरर स्ट्रिप जो इस सस्पेंशन फाइबर के साथ जुड़ा हुआ है, फाइबर, और ये क्वार्ट्स का बना हुआ है। It is made up of quartz. क्यों क्वार्ट्स का लेते हैं उसके बारे में भी हम आपको बाद में बात करेंगे, बाद में बताएंगे पूरी डिटेल कि क्यों इसको क्वार्ट्स का लेते हैं। एक और चीज़ ये देखिए, ये दूसरा जो एंड है वो स्प्रिंग पर गया हुआ है, क्योंकि इसमें बहुत सी टर्न्स होती हैं तो दो टर्न हैं, ये दूसरा एंड है और ये जो दूसरा एंड आप देख रहे हैं ये इस स्प्रिंग पर जा कर के और हमारा जो इसका टर्मिनल नंबर टी टू है ये उस पर गया है और इसके बीच में रेडियल मैग्नेटिक फील्ड लगाया हुआ है with the help of horse shoe type magnets के साथ साथ में आप ये देख सकते हैं, ये चीज़ आप देख सकते हैं। ये नॉर्थ पोल है और ये है आपका साउथ पोल इस मैग्नेट का, ये देखिए, और इधर से मैग्नेटिक फील्ड लगाया हुआ है, ये देखिए, और ये टर्मिनल हमारा टी टू है। तो Construction, ये इसको हम कहते हैं टोर्सन हेड, और ये सारी चीज़ें आप देख सकते हैं। लेकिन जब आप Construction की बात करेंगे तो इसमें क्या-क्या चीज़ें हैं उन सब के बारे में एक एक बार जरूर बता दें। यानी कि आप इसको इस तरीके से लिखेंगे, it consist of number one, a rectangular coil A B C D having a number of insulated copper wire turns which are coiled on this iron core. Iron core इसलिए करते हैं ताकि जो मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स हैं वो उनको अट्रैक्ट कर ले और वो इसके अंदर से होगी, ताकि मैग्नेटिक फ्लक्स का लॉस मिनिमम हो, कम से कम हो। चलिए बाद में रहे। अब जब ये आयरन कोर के चारों तरफ कॉपर की इंसुलेटेड टर्न्स लिपटी हुई है तो उसको दो एंड होंगे, ऐसे करेंगे तो the one end of this copper wire turns और coil is attached with the torsion head through the suspension fiber which is made up of quartz. Other end is attached with the terminal T2 through this spring S. ये दिख रही है। एक और बात देखिए, the radial magnetic field is applied with the help of the permanent magnets in the shape of the horseshoe type magnets like this. ये सब कुछ लिख देंगे। एक चीज आप और लिखेंगे यहां पर, this is the mirror strip, एक छोटा सा शीशा गोल है, वो हमने इस सस्पेंशन फाइबर पे क्या किया हुआ है, उसको अटैच किया हुआ है। इसका अपना पर्पज है, क्या पर्पज है वो देख लीजिए। This mirror strip which is attached to the suspension fiber is used to find the angle of deflection with the help of lamp and scale arrangement. ये देखिए बेटे, यहां एक स्केल होती है, ये स्केल इज देयर, और आप जानते ही हैं स्केल की बात, ये मीटर स्केल है। क्यों इस स्केल का काम है, क्या काम है, ये देख लीजिए। आप मेरे साथ साथ कुछ बच्चे बना रहे हैं इस डायग्राम को, ताकि वो सीख जाएंगे, बता देंगे। और पूरे नंबर पाँच में से पाँच नंबर लेने हैं, तो एक सुंदर सा बढ़िया सा डायग्राम बनाना बहुत ज़रूरी है। और इस तरीके से आप इसको लिख देंगे। यहाँ एक लैंप भी होता है, ये देखिए, ये ऐसे नहीं है, बोर्ड पर तो ऐसे ही बना रहे हैं, ये ऐसे है, और ये इस तरह से ये लैंप है, यानी कि ये है हमारा लैंप, एक टॉर्च समझ लीजिए। ये ये देखिए बेटे, और यहां से जब लाइट जाएगी तो वो सीधी हमारे इस मिरर स्ट्रिप पे गिर रही। इसको कहते हैं हम लैंप एंड स्केल अरेंजमेंट। और ये क्यों किया है, किस काम आएगा, अभी आपको पता चल जाएगा। ये इस मिरर स्ट्रिप की सहायता से एंगल ऑफ डिफ्लेक्शन मेजर करेगा। जैसे ये इस तरह से है और यहां से सीधी लाइट, सीधी लाइट मिरर पे, और जैसे अपन जो रिफ्लेक्टेड जो लाइट है वो यहाँ आ जाएगी। और जैसे ही ये कॉइल डिफ्लेक्ट करेगी तो इसके साथ साथ मिरर भी डिफ्लेक्ट करेगा, और वो डिफ्लेक्ट करेगा तो इसके ऊपर जो स्केल है, इसके ऊपर जो रिफ्लेक्शन आ रहा है लाइट का, वो भी डिफ्लेक्ट करेगा। और वो मान लो यहाँ आ गया है ये वाला रिफ्लेक्शन बेंड करने के बाद, रिफ्लेक्शन के बाद, और जब ये रुक जाए तो ये एंगल हम मेजर कर लेंगे। तो प्यारे बच्चों, आपके सामने ये Construction है प्रत्येक चीज के बारे में, चाहे रेक्टेंगुलर कॉइल की बात करें, चाहे मैग्नेटिक फील्ड की बात करें, सस्पेंशन फाइबर की बात करें, मिरर स्ट्रिप की बात करें, या फिर लैंप एंड Working. तो आप क्या करेंगे ये देख लीजिएगा। सबसे पहले allow the electric current which is to be measure through the terminal T1 and T2, इन दो टर्मिनल से पास कर देंगे। When this electric current passes through this rectangular coil, पिछले आर्टिकल में हमने पढ़ा था, when this electric current passes through this rectangular coil, this rectangular coil gets deflect due to deflecting torque, because a torque act on it and this coil get deflect. और जब ये डिफ्लेक्ट करेगी ऐसे, तो ये जो सस्पेंशन फाइबर है इसमें ये ट्विस्ट कर जाएगा, इसमें बल पड़ जाएगा। जैसे किसी रस्सी को जब हम ऐसे मोड़ते हैं तो उसमें बल पड़ जाता है। अब वो ट्विस्ट क्या करता है, वो इसके अपोजिट डायरेक्शन में एक फोर्स डेवलप करता है, एक टॉर्क डेवलप करता है, जिसे हम ट्विस्टिंग टॉर्क कहते हैं। जैसे कॉइल इधर घूम रही है और वो जो ट्विस्ट इसमें आया है सस्पेंशन में, वो अपोजिट डायरेक्शन में डेवलप हो जाएगा, उसे हम ट्विस्टिंग टॉर्क कह सकते हैं या हम उसे रेस्टोरिंग टॉर्क कह सकते हैं। दोनों में एक तरह का कंपटीशन हो जाता है। डिफ्लेक्टिंग टॉर्क इस कॉइल को इधर घुमा रहा है एक साइड में और ट्विस्टिंग टॉर्क उसके अपोजिट डायरेक्शन में। दोनों में एक कंपटीशन के बाद दोनों जब इक्वल एंड अपोजिट हो जाते हैं तो वो रुक जाते हैं, और उस समय ये जो हमारी दोनों टॉर्क्स हैं ये इक्विलिब्रियम पोजीशन कहलाती है। जब रुक जाए कॉइल तब हम इस लैंप एंड स्केल अरेंजमेंट की सहायता से एंगल ऑफ डिफ्लेक्शन मेजर कर लेते हैं। तो फिर सुन लीजिए सारी बात को। Allow the electric current which is to be measured through the terminal T1 and T2. When this electric current passes through this rectangular coil, a deflecting torque act on it, and due to this deflecting torque the uh, suspension fiber get twist, and that a twisting torque develop in that in opposite direction of the deflecting torque. When these two torques becomes equal, then this coil attains the equilibrium position. Measure the angle of deflection at this position using this lamp and scale arrangement. ये चीज़ें हमें पता होगी, ये दूरी पता होगी, ये डिस्टेंस पता है, तो इसकी वैल्यू हम टेंजेंट थीटा या दूसरी जो ज्योमेट्रिक वो लगा करके मेजर कर लेंगे। तो प्यारे बच्चों ये हो गया हमारी Working. अब हम बात कर रहे हैं इसकी theory, theory of moving coil galvanometer. तो प्यारे बच्चों सबसे पहले जो पॉइंट्स हैं वो लिख देंगे आप। Let us, जो जो बातें हैं, जो चीज डिटेल में आप देख रहे हैं इसके बारे में। Let N is the number of turns in this rectangular coil. क्या है ये? नंबर ऑफ टर्न्स। इस कॉइल में कितनी टर्न लिपटी हुई है इस आयरन कोर के चारों तरफ, number of turns in rectangular coil.
प्यारे बच्चों इस तरीके से लिख देंगे। और क्या लिखेंगे, B is the magnetic field applied, मतलब कितना आपने मैग्नेटिक फील्ड इस पर अप्लाई किया हुआ है। B is the magnetic field applied. फिर क्या लिखेंगे हम, इसमें से मान लो जब हमने करंट पास किया और वो करंट कितना है, आई। I is the, जिसे हमें मेजर करना है, electric current passes through this rectangular coil which is to be measured, ये लिख दिया। फिर हम क्या लिखेंगे भाई, जब coil theta is the angle of deflection, angle of deflection, कोई बात नहीं, जो जो चीजें हमने हमें पता है वो हम लोग लिखते चले जा रहे हैं। एक और चीज जो महत्वपूर्ण चीज है वो मैं लिख रहा हूं, C. C is the twisting torque, twisting torque per unit angular twist. प्यारे बच्चों मैं ये कहना चाह रहा हूं कि अगर इसे एक डिग्री पर हम घुमाएं तो इस सस्पेंशन फाइबर में कितना टॉर्क डेवलप होता है, उसे कहते हैं twisting torque per unit angular twist. ज्यादा घुमाओगे तो ज्यादा होगा, लेकिन एक डिग्री यूनिट डिग्री पर अगर हम घुमाएं तो कितना टॉर्क डेवलप होता है उसे कहते हैं सी। वो हर मटेरियल की, हर वायर की अलग अलग होती है, चाहे किस मटेरियल का वो बना है, वो ये उसकी बात आएगी। ये सारी चीजें लिखने के बाद बेटे आप लिखेंगे कि कितना इस पर डिफ्लेक्टिंग टॉर्क एक्ट करेगा, the torque acting on rectangular coil. आप समझ सकते हैं वो कितना होगा, मैं यहां बता देता हूं आपको। ये देखिए, torque acting, acting on rectangular coil, इसे डिफ्लेक्टिंग टॉर्क कहते हैं हम लोग। कॉइल कितना हो जाएगा बेटे ये एन, अभी पिछले आर्ट, वीडियो में थीटा एंगल पर, तो इसमें कितना टॉर्क डेवलप हो जाएगा, twisting torque per unit angular twist, आप बता सकते हैं कितना होगा, सी इंटू थीटा, बिल्कुल सही। और मैंने बात बताई थी कि ये एंगल हम कब मेजर करते हैं, जब ये दोनों टॉर्क, एक डिफ्लेक्टिंग टॉर्क और एक हमारा twisting torque becomes equal, it means that this coil attains the equilibrium position. तो हम इसको इस लिखेंगे, जो बात हम लिख रहे हैं, but torque T one is equal to torque T two. ये देखिए बेटे, ये चीज आप लिख सकते हैं। Put this value of torque T one and T two in this equation, इन दोनों इक्वेशन एन बी ए, ये ए जो है यहां पर एरिया ऑफ कॉइल है जो हमारा फार्मूला था, और ये जो दूसरी चीज आप देखेंगे, ये दूसरी बात कितनी हो जाएगी, this torque is equal to C into theta. ये देखिए, फिर देख लीजिए क्या क्या हैं, ये पिछले वीडियो में आपने बहुत अच्छी तरीके से पढ़ लिया। तो यहाँ पर अब मैं क्या करने जा रहा हूँ, I is equal to बाकी सारे जो चीज़ें हैं उनको हम राइट साइड में लेके जा रहे हैं, C इंटू थीटा और डिवाइडेड बाई एन बी और ए। ये देखिए बेटे, और इसको अब हम कैसे लिख सकते हैं, यानी आपने क्या लिखा यहां पर, ये देखिए बेटे, यहां से एक पॉइंट हमें सब समझ में आ रहा है कि C क्या है, ये इसका twisting torque per unit angular twist है, n number of turns है जो फिक्स है इस गैल्वेनोमीटर के लिए, B जो मैग्नेटिक फील्ड है वो भी कांस्टेंट है, और area area of this coil जो है वो भी फिक्स है। यानी कि ये सारी चीज़ें तो इस एक गैल्वेनोमीटर के लिए फिक्स है। हो सकता है कोई दूसरा गैल्वेनोमीटर हो उसमें टर्न अलग हो सकती हैं, एरिया ऑफ कॉइल जो है वो अलग हो सकता है, वो अलग चीज़ है, लेकिन किसी एक गैल्वेनोमीटर के लिए तो ये चीज़ फिक्स है। इसीलिए मैं इसको यहाँ पर एक बात लिख सकते हैं हम लोग कि जो आई है, ये देख सकते हैं आप यहाँ पर, मैं I is equal to ये K इंटू थीटा, ये देखिए, क्योंकि ये K जो है it is constant for a galvanometer, इसे गैल्वेनोमीटर कांस्टेंट भी कहते हैं। K क्या है यहां पर, K is the constant for a galvanometer. बेटे ये याद हो गया होगा आपको। और ये किन किन चीजों पर डिपेंड कर रहा है, C पर, N पर, B पर और A पर, ये सारी बातें हैं। एक चीज जो महत्वपूर्ण आपने नोट की यहां पर कि I is directly proportional, क्योंकि ये तो सब कांस्टेंट हो गए हैं, इसका मतलब जैसे जैसे करंट बढ़ेगा तो थीटा बढ़ेगा, यानी कि ये जो एंगल है ये कहीं दूर जाके ये एंगल बढ़ता चला जाएगा। जैसे जितना ज्यादा करंट इन कॉइल्स में से पास करेंगे उतना ही ज्यादा यहां पर एक जो पॉइंट हमारा नोट हमने नोट किया है कि I is directly proportional to theta, ये देखिए, this is the important formula here. More be the electric current passes through these two terminals, more be the angle of deflection. और इस तरीके से जो स्केल होती है, आपने देखा होगा गैल्वेनोमीटर पर जितना ज़्यादा करंट पास करेंगे उतनी वो ज़्यादा डिफ्लेक्ट करती है। वो यही है, वो पोर्टेबल बना दी, लेकिन उसकी Working को समझने के लिए उसके अंदर हो क्या रहा है, कैसे होता है, वो सारा कुछ ये समझना। इसे हम अमेरिकन गैल्वेनोमीटर भी कहते हैं। चलिए ये पॉइंट अब हमने नोट कर लिया, ये आपको भी पता होना चाहिए कि एक्सप्रेशन क्या है, ये थ्योरी होगी। हमने सबसे पहले बताया कि Moving Coil Galvanometer क्या होता है, उसकी Principle क्या है, what is constructions, और उस पर बात Theory. अब इसकी सेंसिटिविटी के बारे में बात कर लेते हैं। गैल्वेनोमीटर की सेंसिटिविटी, ये फार्मूला जो है ये आपको याद रहना चाहिए। और हम बात कर रहे हैं sensitivity of the moving coil galvanometer. ये देखिए, Sensitivity of moving coil galvanometer. प्यारे बच्चों, सेंसिटिविटी का नाम आते ही आपको समझ में आ गया होगा, नाजुक। जैसे कई बार आप अपने साथियों के लिए कह देते हैं कि ये तो ज़्यादा सेंसिटिव है, इसको कुछ कहो मत, नहीं तो ये रो देगा। क्यों? क्योंकि ये सेंसिटिव ज़्यादा है, ये कम कहने से ज़्यादा रिएक्ट करता है। थोड़ा बहुत भी पीट दे तो वो बहुत ज़्यादा, अ, मतलब परेशान हो जाता है, क्योंकि वो सेंसिटिव ज़्यादा है। वही बात यहाँ पर इस पर भी लागू होता है कि थोड़े करंट से अगर वो ज़्यादा डिफ्लेक्ट होता हो तो इसका मतलब है वो ज़्यादा सेंसिटिव। थोड़ी वोल्टेज लगाई हमने उसके अक्रॉस और उसमें एंगल ऑफ डिफ्लेक्शन अगर ज़्यादा है तो हम कहेंगे कि वो जो गैल्वेनोमीटर है वो ज़्यादा सेंसिटिव है। तो यही बात मैं यहाँ कहने जा रहा हूँ कि एक galvanometer is said to be more sensitive if it deflect more by the lesser current और वोल्टेज। ये चीज याद रखनी है। और मैथमेटिकली सेंसिटिविटी इज डिफाइंड, ये दो तरीके से हम बात कर सकते हैं बेटे कि, अ, वोल्टेज की टर्म में अगर आप, उम, समझना चाहते हैं, इस सेंसिटिविटी को डिफाइन करना चाहते हैं, या करंट की फॉर्म में। अगर हम इसे करंट की फॉर्म में लेना चाहते हैं तो हम क्या कहेंगे, current sensitivity. Current sensitivity of moving coil galvanometer is defined as the angle of deflection per unit electric current passes through it. कि मान लो 10 एम्पियर से इतना डिफ्लेक्शन हुआ तो 1 एम्पियर से यूनिट करंट से कितना होगा उसको उसे 10 से डिवाइड कर देंगे। क्या मतलब हुआ? Current sensitivity of the moving coil galvanometer is defined as the angle of deflection per unit electric current passes through it. और इसकी यूनिट क्या हो जाएगी बेटे? देखिए एंगल की क्या यूनिट होती है, रेडियन पर एम्पियर। इस तरह से हम लिख देंगे। चल छोड़िए, अब ये फार्मूला हमारे पास है, यहां से आप डायरेक्ट ये चीज निकाल सकते हैं, थीटा बाई आई। ये देखिए, ये तो हमें पता ही है पहले से, अभी हमने थ्योरी में जब Moving Coil Galvanometer की बात कर रहे थे तब किया था। तो यहां से बताइए थीटा बाई आई कितना हो जाएगा, और वो हमारी इस करंट सेंसिटिविटी आ जाएगी। इसको मैं एस आई से लिख देता हूं और ये हो जाएगा N B A by C. ये देखिए, this is the current sensitivity of moving coil galvanometer. अगर आप voltage sensitivity निकालना चाहते हैं इसकी तो आप क्या कहेंगे, ये देखिए voltage sensitivity of moving coil galvanometer. चलिए मैं सीधा लिख देता हूं, it is defined as the angle of deflection per unit voltage applied across it, theta. ये देखिए इस तरीके से आप लिख सकते हैं। और according to the Ohm's law, ये देखिए आप पहले से ही जानते हैं, प्यारे बच्चों ये देखिए ओम्स लॉ में हम क्या लिखेंगे, V is equal to I R. I क्या है, I is the electric current passes through it, और आर क्या है, रेजिस्टेंस ऑफ दिस कॉइल। तो फिर जहां आई है वहां पर आप I R लिख सकते हैं। ये देखिए V is equal to I R. तो चलिए हम इसी इक्वेशन में, तो ये कितना हो जाएगा, V के स्थान पर आप क्या लिख देंगे, I इंटू आर। और फिर हमारा जो फार्मूला बनेगा voltage sensitivity का, वो वही तो है, थीटा बाई आई तो यही है, आर और आ जाएगा। तो आप इसको कैसे लिखेंगे, voltage sensitivity of moving coil galvanometer is equal to N B A divided by, ये देखिए यहां पर ये सी था और थीटा बाई आई ये है, तो यहां पर सी तो है ही, आर और आ जाएगा बेटे। Theta by equal to this, this is current sensitivity, और यहां पर क्या है, थीटा बटा आई आई और साथ में आर है, आर ओ, तो this is the voltage sensitivity. और आर क्या है ये हमने आपको बता दिया है, R is the resistance of this coil, इस कॉइल का अपना रेजिस्टेंस क्या होता है। तो प्यारे बच्चों ये देखिए आपके पास दोनों एक्सप्रेशंस आ गए हैं, this is the current sensitivity of the moving coil galvanometer और this is the voltage sensitivity. अब आपसे सवाल पूछा जाएगा कि on what factor this sensitivity is based, sensitivity किन किन बातों पर डिपेंड कर रही है। तो आप कहेंगे sensitivity of the moving coil galvanometer depends on number one, number of turns in this rectangular coil, कितनी टर्न्स आपने इसमें लगाई हैं, B the magnetic field applied, A area of this rectangular coil, साथ में twisting torque per unit angular twist of this suspension fibre, ये चीज आ जाएगी। अच्छा, आपसे सवाल को ये पूछे कि how the sensitivity of moving coil galvanometer can be improved, can be increased. अगर हमें सेंसिटिविटी बढ़ानी हो तो हम कैसे इंक्रीज करेंगे, तो आप खुद देख सकते हैं। और क्या प्रॉब्लम आएगी वो सेंसिटिविटी बढ़ाने से, उस चीज को वो देखिए। How this sensitivity can be increase, आप लिखेंगे the sensitivity of the moving coil galvanometer can be increased by increasing the number of turns. ये देखिए नंबर ऑफ टर्न्स जो हैं वो बढ़ा दीजिए, सेंसिटिविटी इंक्रीज हो जाएगी। लेकिन प्यारे बच्चों आप एक बात जानते हैं, जैसे जैसे हम कॉपर की टर्न्स यहां लपेटेंगे, ज्यादा बढ़ाएंगे, तो नतीजा क्या होगा, उसकी लेंथ बढ़ती जाएगी। भाई एक टर्न, दो टर्न, तीन, और रेजिस्टेंस क्या होता है बेटे, resistance is directly proportional to length. तो नंबर ऑफ टर्न्स इंक्रीज करने से वायर की रेजिस्टेंस बढ़ जाएगा क्योंकि उस वायर की लेंथ बढ़ जाएगी, और जब रेजिस्टेंस बढ़ जाता है तो आप समझ सकते हैं कि वो हीटिंग होना और दूसरे जो प्रॉब्लम्स आती है वो बढ़ जाती है। तो एक लिमिट तक ही नंबर ऑफ टर्न्स हम इंक्रीज कर सकते हैं। दूसरी सेंसिटिविटी बढ़ाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, by increasing the magnetic field. Magnetic field increase करके भी सेंसिटिविटी को इंप्रूव किया जा सकता है। Number three, by increasing the area. देखिए क्या क्या बात करी आपने सेंसिटिविटी को बढ़ाने के लिए। तीसरा पॉइंट आपने क्या देखा यहां पे, by increasing area of coil. इसका एरिया यानी इसकी लेंथ और ब्रेड्थ जब हम बढ़ा देंगे तो भी सेंसिटिविटी इंप्रूव हो जाएगी, लेकिन उससे क्या होगा, एक प्रॉब्लम हो जाएगी क्या कि जब एरिया बढ़ेगा तो मैग्नेट्स भी बड़े लेने होंगे और उससे क्या होगा, this apparatus becomes bulky, heavy हो जाएगा and of large size and that can not be taken from one place to. आज छोटे छोटे चीज़ों का ज़्यादा यूज होता है, चाहे कोई भी बात आती है स्मॉल साइज की बात होती है, लेकिन अगर हम इन कॉइल्स का एरिया इंप्रूव कर देंगे, बढ़ा देंगे तो सेंसिटिविटी तो बढ़ जाएगी, but it increase the size and this apparatus become bulky. सबसे महत्वपूर्ण चीज यहां आ रही है सी। सी को जितना कम कर दें उतनी सेंसिटिविटी ज्यादा होती है। और दिस, ये सी क्या है, this is the twisting torque per unit angular twist of this suspension fibre. तो ये मिनिमम होना चाहिए। अब इसको हम कम तो कर नहीं सकते, ये हर मटेरियल की अलग-अलग होती है और क्वार्ट्स की काफी कम होती है, और यही कारण है कि हम सस्पेंशन फाइबर जो है वो क्वार्ट्स का लेते हैं। The suspension fibre of the galvanometer is taken of the quartz because the twisting torque per unit angular twist is minimum for it. सवाल यही था, why the suspension fiber is taken of the quartz? Because C is minimum, so that the sensitivity gets increased. In order to improve the sensitivity, the C is taken of quartz. तो प्यारे बच्चों ये छोटे-छोटे क्वेश्चंस हैं, रीजनिंग क्वेश्चंस हैं, कारण आपको पता होना चाहिए कि ऐसा क्यों करते हैं, what, what is the role of this mirror strip, what is the role of this lamp and scale arrangement, what is the, why this, uh, magnet are taken in U shape, horseshoe type magnet, या आपसे पूछ सकते हैं what is the role of this iron strip in between the rectangular coil. तो प्यारे बच्चों ये छोटी-छोटी बातें हैं और कुछ न्यूमेरिकल्स अगर आपको करने में सेंसिटिविटी से संबंधित, तो अगर ये नंबर दे दिए जाएं और इनको यहाँ रख करके सोल्व करें तो हम सेंसिटिविटी मेजर कर सकते हैं। <clears throat> तो कुछ क्वेश्चंस आप इनको ट्राई करना, और मुझे लगता है कि Moving Coil Galvanometer के बारे में काफ़ी कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो गए होंगे। और अगर फिर भी कोई रह गया है कोई पॉइंट आपके तो वो ज़रूर आप हमें बताएं। और अभी तक आपने अपने इस चैनल को, आपका अपना चैनल है फिजिक्स का, फिजिक्स बाय IC Sir, तो इसको आप सब्सक्राइब करें और इसको शेयर भी करें, लाइक भी करें। बताइए, ये नॉर्मल सी बात होती है, ताकि आपको आगे अच्छे अच्छे वीडियोज़ आपको मिलते रहें। और इस वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.